Welcome to drafting to visualization. कैसे हैं आप सब? मेरा नाम हसान है। आज की जो वीडियो है उसमें हम सीखेंगे कि हम AutoCAD में या अपनी ड्राइंग में टेक्स्ट किस तरह से लिख सकते हैं। दो तरह के ऑप्शन है जिसके मुताबिक हम टेक्स्ट लिखते हैं, पहली multiline text और दूसरी Single line text. चलिए तो इन दोनों को जानने के लिए चलते हैं फिर अपनी स्क्रीन की तरफ। पहले multiline text को जान लेते हैं। Multiline text की जो शॉर्ट की है वो एम टी है। उसके अलावा टी से भी हम multiline text को इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे मैं कमांड लाइन में टी एंटर करता हूँ, देन कमांड लाइन को रीड करें, specify first corner, specify first corner बताएं, then specify opposite corner, then opposite corner बताएं, तो आपके पास एक टैब ओपन हो जाती है। इसके अंदर आप अपना टेक्स्ट लिख सकते हैं। कोई भी टेक्स्ट लिख दें, M A S T E R master bed लिख देता हूँ मैं। मास्टर बेड लिख दिया, आपका टेक्स्ट लिख दिया आपने, कंप्लीट हो गया। अगर आप एंटर करते हैं तो नीचे आ जाएगा, दोबारा एंटर करते हैं तो मज़ीद नीचे आ जाएगा। यहाँ पे टेक्स्ट लिख सकते हैं आप। आपने इस टेक्स्ट को सेव करना है या यहाँ पे इसको ख़त्म करना है तो यहाँ ऊपर रिबन में क्लोज टेक्स्ट एडिटर पे आपको क्लिक करना पड़ेगा, देन आपका टेक्स्ट लिखा जाएगा। ठीक है, अब मान लें आपने इस टेक्स्ट में एडिटिंग करनी है, उसके लिए टेक्स्ट एडिटिंग की दो तरीके कार हैं। एक तो डबल क्लिक करें तो आपके रिबन में ऊपर टेक्स्ट एडिटिंग की सारी ऑप्शंस आ जाएंगी। उसके अलावा इसकी शॉर्ट की ईडी है टेक्स्ट एडिटिंग की। ईडी जैसे मैं एंटर करता हूँ, देन टेक्स्ट को सिलेक्ट करें, <clears throat> अब फिर आपके पास ऊपर रिबन में इसकी सारी प्रॉपर्टीज़ आ गई। अब आपने इसका साइज़ चेंज करना है, पहले टेक्स्ट को सिलेक्ट करना है सारे को, देन यहाँ पे से आप इसका साइज़ चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे क्लिक करके आपने इसको दो फुट करना है, दस फुट करना है, देन दो फुट पे मैं इसको कर देता हूँ। अब मैनुअली तौर पे भी यहाँ पे भी अपनी मर्ज़ी से इसका साइज़ टाइप कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ से आगे चलते हैं। ये किसी टेक्स्ट के साथ आपने इसको मैच करना है, आपने इसको बोल्ड करना है तो यहाँ से बोल्ड कर सकते हैं, टैलिक करना है, ख़त्म करना है या करना है, अंडरस्कोर करना है या ओवरलाइन करना है, आपने जो भी ऑप्शन हैं, या किसी को सुपर स्क्रिप्ट करना है या सबस्क्रिप्ट करना है या स्ट्राइक थ्रू करना है या जो भी करना है, यहाँ से आप इसको स्टडी कर लीजिएगा। लेयर में करना है तो ये करंट लेयर इस टाइम जीरो है, यूज़ करंट लेयर कर सकते हैं आप, जो भी है इसका कलर चेंज कर सकते हैं आप सारे का। उसके अलावा जस्टिफिकेशन में आप इसको बता सकते हैं कि ये कहाँ से लिखना शुरू हो। यहाँ पे क्लिक करते हैं तो आपको बता रहा है कि टॉप सेंटर से हो, टॉप लेफ्ट से शुरू हो, अभी टॉप लेफ्ट से शुरू हो रहा है, टॉप लेफ्ट से शुरू हो रहा है। इस तरह की ऑप्शंस मजीद हैं जस्टिफिकेशन में। आगे ये कॉलम्स की ऑप्शन है, कॉलम किसको कहते हैं। अभी मैं कॉलम्स का जो है साइज़ बढ़ा देता हूँ तो आपको पता चल जाएगा। ये देख रहे हैं ये जो टैब्स हैं ये हमारे पास कॉलम्स होती हैं। ठीक है, अभी मैं इसको नो कॉलम कर देता हूँ। यहाँ से आप सिंबल एंड सिंबल्स इसमें ऐड कर सकते हैं। आपने डिग्री का सिंबल ऐड करना है, पूरे वो टेक्स्ट को मैंने सेलेक्ट किया हुआ था इसलिए सारा टेक्स्ट डिग्री में कन्वर्ट हो गया। ये देख लें अंडरस्कोर इसको सिलेक्ट करें, देन यहाँ से अंडरस्कोर को ख़त्म करेंगे तो अंडरस्कोर ख़त्म हो जाएगा। देन कोई भी आप इसका सिंबल ऐड कर सकते हैं यहाँ से, ठीक है। तो इस तरह से आप इस टेक्स्ट को एडिटिंग भी कर सकते हैं और एडिटिंग करने के बाद आपने यहाँ पे क्लोज टेक्स्ट एडिटर करना है। अभी मैं इसको लिख देता हूँ M A S T E R master bed. Then इसका, इसको सिलेक्ट किया, इसका यहाँ से चेंज कर लिया, font size, font style change कर लिया, इसका एरियल रख लेता हूँ मैं, एरियल रख दिया, ठीक है। यहाँ से क्लोज टेक्स्ट एडिटर कर दिया। आई होप आपको यहाँ तक समझ लग गई होगी। अब टेक्स्ट हमने लिख लिया, उसको एडिट भी कर लिया। अब मैं चाह रहा हूँ कि टेक्स्ट एक रोटेशन एंगल पे लगे, तो मेरे पास उसके लिए टी एंटर किया। देन जैसे मैं फर्स्ट कॉर्नर पर क्लिक करता हूँ, देन यहाँ पे एक ऑप्शन मिल गया मुझे रोटेशन की। रोटेशन पे क्लिक भी कर सकते हैं, आर भी एंटर कर सकते हैं। तो रोटेशन एंगल बताएं आप 45, एंटर करता हूँ। देन अब दूसरा अपोजिट कॉर्नर सेलेक्ट करें, देन अपना टेक्स्ट लिखें तो ये 45 के एंगल पे लिखा जाएगा, ठीक है। एंटर करेंगे तो नीचे आ जाएगा, आपने क्लोज टेक्स्ट एडिटर करना है यहाँ पे। ओके हो गया। अब चलते हैं हम multiline text में, बस इतना ही था। और अब आगे चलते हैं हम Single line text की तरफ। Single line text की जो शॉर्ट की है वो है डी टी। जैसे मैं कमांड लाइन में डी टी एंटर करता हूँ, देन वो कह रहा है कि specify start point of text, specify start point of text कर दिया। देन वो अब हाइट पूछ रहा है, हाइट कितनी रखनी है टेक्स्ट की। देन मैं 12 इंच एंटर कर देता हूँ। देन वो मुझसे अब रोटेशन एंगल पूछ रहा है, रोटेशन एंगल बताएं। मैं ज़ीरो पे ही टेक्स्ट लिखना चाह रहा हूँ तो ज़ीरो पे मैंने एंटर कर दिया, ठीक है। देन वो आ गया मेरे पास। अब एक बॉक्स था, उसमें आप अपना टेक्स्ट लिख सकते हैं, जो भी लिखना चाहें आप लिख सकते हैं। देन एंटर करेंगे, एंटर दो दफ़ा एंटर करेंगे तो आप टेक्स्ट की कमांड से बाहर आ जाएंगे। Multiline text और Single line text में फ़र्क ये है कि इसको एडिट करते हैं तो मैं सिर्फ इसका टेक्स्ट ही चेंज कर सकता हूँ, इसका ना मैं साइज़ चेंज कर सकता हूँ, ना इसका फ़ॉन्ट की टाइप चेंज कर सकता हूँ, कुछ भी नहीं कर सकता। मैं सिर्फ इसका टेक्स्ट चेंज कर सकता हूँ। जैसे उसकी जगह मैं बेडरूम लिख देता हूँ, देन एंटर करता हूँ तो ये इजीली चेंज हो जाता है। अब मान लिया मैंने इसको किसी एक ऐसे एंगल पे लगाना है, लाइक इस एंगल पे लगाना है, मैंने टेक्स्ट को लिखना है और मुझे इस एंग-, इसका एंगल नहीं पता, तो इसके लिए मैं डी टी एंटर किया, देन स्पेसिफाई स्टार्ट पॉइंट किया, देन टेक्स्ट हाइट मेरी यही रहेगी और एंगल इसका बता दूंगा मैं, ये होगा मेरा, ठीक है। देन आप यहाँ पे भी एंगल लिख सकते हैं, जबकि multiline text में आपको एंगल टाइप करना पड़ता है, यहाँ पे भी एंगल टाइप करना पड़ता है, पर आप मैनुअली तौर पे भी एंगल बता सकते हैं इसको। आगे चलते हैं। अब, अब जो सिंगल, Single line text है उसको हम एडिट तो कर नहीं सकते, उसका फॉन्ट चेंज नहीं कर सकते, तो इसलिए हम पहले ही फॉर्मेट में जाके अपना टेक्स्ट स्टाइल सेलेक्ट कर लेते हैं, टेक्स्ट स्टाइल और टेक्स्ट की हाइट सेलेक्ट कर लेते हैं। जैसे मैं फॉर्मेट में जाकर टेक्स्ट स्टाइल में गया हूँ, यहाँ पे स्टैंडर्ड पे रहना है और आपने यहाँ से इसकी हाइट बता देनी है कि मेरी हाइट रहे 6 इंचज़। देन यहाँ से आप उसको कोई भी अपना फ़ॉन्ट की टाइप बता सकते हैं। देन इसको सेट करंट कर दें, यस, देन क्लोज कर दें। अब आप जैसे ही कुछ भी टेक्स्ट लिखते हैं तो वो सिक्स इंचज़ की हाइट पे होगा और उसका फ़ॉन्ट का स्टाइल भी वो होगा, ठीक है। अब जैसे अब मैं एम टी एंटर करता हूँ, multiline text में जाता हूँ, तो इसका भी जो वो स्टाइल होगा सिक्स इंचज़ हो गया। और यहाँ पे देख रहे हैं ये स्टाइल क्योंकि मैंने स्टैंडर्ड में वो सिलेक्ट कर लिया था तो अब मेरा यहाँ पे भी वही चलेगा। आज की क्लास में बस इतना ही। अगर आपका किसी भी किस्म का कोई सवाल है तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much.